हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका BITCOIN DUNIYA में। मैं संजय राव। दोस्तों आजकल आप India में देखेंगे तो हर जगह Election के बारे में बातचीत हो रही है। आप टीवी खोलिए वहाँ पे भी Election के बारे में, आप यूट्यूब खोलिए वहाँ पे भी Election के बारे में बातचीत हो रही है, और जितने भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है हर जगह Election के बारे में बातचीत हो रही है। कई जगह आप लोग ये भी सुन रहे होंगे कि 4 जून को Result आने के पहले अगर Bjp गवर्नमेंट जीतती है तो इन स्टॉक में एक बड़े लेवल पे पंप आ सकता है, तो इस वजह से इन स्टॉक को बाई कर लिया जाए। तो इस तरह के न्यूज़ देखने के बाद हमारी जो क्रिप्टो कम्युनिटी है उनके पास एक क्वेश्चन आ रहा है कि अगर Bjp गवर्नमेंट जीतती है तो क्रिप्टो का क्या फ्यूचर हो सकता है, और इसके अलावा क्या ऐसा कोई कॉइन है जिसका सीधे इंपैक्ट पड़ सकता है Bjp गवर्नमेंट के जीतने के बाद। इसके साथ साथ 4 जून का जो Result आएगा वो क्या इंपॉर्टेंस रखता है अपने क्रिप्टो मार्केट के लिए, इन सब के बारे में आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं। वीडियो को स्टार्ट करते हैं एक छोटे से डिस्क्लेमर के साथ। दोस्तों देखिए, ये 2024 में जो लोकसभा चुनाव हो रहा है, इसके बाद सीधे 2029 में लोकसभा चुनाव होगा, मतलब 5 साल बाद लोकसभा चुनाव होता है। और 2029 में अगर आप देखेंगे तो हम लोग को एक दूसरा बुल रन देखने को मिल जाएगा। मतलब कि अगर 2024 के लास्ट तक और 2025 के स्टार्टिंग में एक बुल रन हम लोग देखते हैं तो 29 तक हम लोग एक और बुल रन के नजदीक होंगे। तो इस वजह से देखा जाए तो ये जो Result है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखता है अपने क्रिप्टो मार्केट के लिए भी। आप ऐसे आर्टिकल बहुत जगह देख सकते हैं कि अगर Bjp गवर्नमेंट बनती है तो इन सब स्टॉक में एक बड़े लेवल पर पंप आ सकता है। अगर Bjp 400 प्लस गई तो निफ्टी अपना ऑल टाइम हाई बना सकती है। इसके अलावा अगर 400 से नीचे आएगा तो एक डंप भी हम लोग देख सकते हैं। इसके अलावा ये वीडियो बहुत ज़्यादा वायरल हुआ था अमित शाह जी का, जिन्होंने बोला था कि 4 जून के पहले आप सभी इन स्टॉक को बाई कर लीजिए। अब ये तो हो गई स्टॉक मार्केट की बात, लेकिन आप क्रिप्टो मार्केट की बात करेंगे तो क्रिप्टो के बारे में इस Election में किसी भी पार्टी के द्वारा कोई भी मुद्दा नहीं उठाया जा रहा है। देखा जाए तो Congress के पास एक अच्छा मौका था यूथ को अपनी तरफ करने का, क्रिप्टो का मुद्दा उठा के, इससे Bjp के ऊपर भी प्रेशर पड़ता और जो हार्ड रूल बने हुए अपने क्रिप्टो के लिए वो थोड़ा सा सुधारा जाता। अब इस Election में क्रिप्टो से रिलेटेड क्यों नहीं मुद्दा उठाया जा रहा, उसके पीछे रीजन ये भी है। आप इस ट्वीट को देख सकते हैं, अश्नीर ग्रोवर जी का ये ट्वीट है। इसमें इन्होंने बताया कि ओनली 0.5% करीब के जो वोटर्स है वो इनकम टैक्स पे करते हैं, जिसमें से 0.0001% के करीब जो वोटर्स है वो क्रिप्टो इनकम पे टैक्स पे करते हैं। तो देखा जाए तो ये बहुत ही छोटा मुद्दा है, इसी वजह से कोई भी पार्टी इसके ऊपर ध्यान नहीं दे रही है। लेकिन अगर हम Bjp गवर्नमेंट की बात करें तो पिछले जो 1-2 सालों से क्रिप्टो के ऊपर रूल्स लगाए हैं, जैसे 1% tds और 30% क्रिप्टो इनकम पे टैक्स, तो उनके लिए ये मुद्दा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट लग रहा है। ये जो क्रिप्टो रूल्स आए हैं ये अंडर निर्मला सीतारमन क्या है, और आरबीआई गवर्नर और निर्मला सीतारमन अपने इस पॉलिसी को लेके, क्रिप्टो टैक्स से रिलेटेड जो पॉलिसी है इसको लेके बहुत ज़्यादा खुश है। आपको मैंने एक वीडियो क्लिप शेयर किया था अपने Twitter अकाउंट पे, आप इसको जाके देख सकते हैं। इसमें एक आदमी द्वारा निर्मला सीतारमन से क्वेश्चन किया गया, इसमें बताया गया कि गवर्नमेंट तो जो ब्रोकर है उनसे भी ज़्यादा अर्निंग कर रही है। उसमें उस व्यक्ति ने बोला है कि गवर्नमेंट टैक्स के ऊपर टैक्स ले रही है। आप इस वीडियो को जाके जरूर देख लीजिएगा हमारे Twitter अकाउंट पे, नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा Twitter और Telegram अकाउंट का। इस व्यक्ति द्वारा जो क्वेश्चन किया गया था उसके बाद उसका जवाब भी उन्होंने नहीं दिया। देखा जाए तो 30% फ्लैट क्रिप्टो इनकम पे टैक्स से खतरनाक तो ये 1% टी डी एस।
है, अगर हम डेली 10 से 15 या 20 ट्रेड देते हैं तो हमारा जो प्रिंसिपल अमाउंट है उसमें से 20 परसेंट टी में ही काट दिया जाएगा और हमारा जो प्रिंसिपल अमाउंट बचेगा केवल केवल 80 परसेंट करीब का। प्रॉफिट एंड लॉस की बात तो हम बाद में करेंगे। तो देखा है तो Bjp गवर्नमेंट अगर बनती है तो थोड़ा सा डाउट होता है क्रिप्टो इंडस्ट्री के लिए। हाँ, ये चीज़ हम लोग कह सकते हैं कि अगर फाइनेंस मिनिस्टर चेंज हो, मतलब निर्मला सीतारमन क्रिप्टो को लेकर बहुत ज़्यादा सख्त है, इसके ऊपर जिस प्रकार से इन्होंने रूल्स लगाए हुए हैं, तो अगर फाइनेंस मिनिस्टर कोई चेंज होता है, कोई ऐसा व्यक्ति बनता है जो कि ये जो टैक्स लगा है फ्लैट इसको चेंज कर सके और जो टी डी एस वन परसेंट लग रहा है उसमें कुछ चेंजिंग कर सके, तो वो एक अच्छी न्यूज हो सकती है हमारे लिए। हालांकि देखा जाए तो क्रिप्टो के ऊपर गवर्नमेंट की तरफ से कोई भी अपडेट नहीं आया है और अभी नियर फ्यूचर में कोई भी इस रूल में चेंजिंग से रिलेटेड भी अपडेट नहीं आ रहा है और उम्मीद भी नहीं कर सकते हम लोग। बल्कि इसके जगह रूमर्स ये आ रहा है कि बहुत सारे लोगों के पास नोटिस आ सकता है अगर उन लोगों ने क्रिप्टो इनकम पे टैक्स पे नहीं किया है। हम ये उम्मीद कर सकते हैं 2025 में क्रिप्टो के ऊपर गवर्नमेंट की तरफ से कोई ना कोई फाइनल डिसीजन जरूर आएगा। और यही बात बोला जा रहा है तानवी रत्न के द्वारा, जो कि सीईओ ऑफ थिंक टैंक है। जी ट्वेंटी मीटिंग में क्रिप्टो पर डिस्कशन में India लीड किया था और इनका ये कहना है कि इस गवर्नमेंट के द्वारा एक डिसीजन जरूर लिया जा सकता है क्रिप्टो के ऊपर। जहां India में क्रिप्टो का कोई भी मुद्दा नहीं है Election में, वहीं अमेरिका में क्रिप्टो एक बड़ा मुद्दा बना हुआ है Election में। यहाँ आप इस वीडियो में ट्रंप का स्पीच भी सुन सकते हैं।
They are against it. The Biden, uh, Biden doesn't even know what it is. If you ask Biden, <laughs> sir, are you for or against crypto? What's that? What the? Get me off the stage. <laughs> He's saying, get me off the stage. No, he has no idea. But uh, look, Gensler is very much against it. The Democrats are very much against it. And I say this, uh, a lot of people are very much for it, probably a lot of the people in this group. Uh, and I'm fine with it. I want to make sure it's good and solid and everything else, but I'm good with it. And uh, if you want, if you like crypto in any form, and it comes in a lot of different forms, if you're uh, in favor of crypto, you better vote for Trump.
इसमें इन्होंने बोला है कि बिडेन को तो कुछ पता भी नहीं है क्रिप्टो के बारे में, और इसके साथ साथ ट्रंप ने अपना खुद का एनएफटी भी लॉन्च किया हुआ है। अब इससे ज़्यादा नहीं तो 5 से 10 परसेंट करीब के वोट्स का डिफरेंस पड़ सकता है ट्रंप के फेवर में। अब बात करें India की तो एक चीज़ ध्यान दीजिएगा दोस्तों, एक अप्रैल 2022 से थर्टी परसेंट क्रिप्टो इनकम पे फ्लैट टैक्स और इसके अलावा एक जुलाई 2022 से वन परसेंट टी काटने वाला रूल्स इंडियन गवर्नमेंट की तरफ से India में लेके आया गया। इसके पहले अगर आप क्रिप्टो में ट्रेडिंग करते तो कोई भी क्लियर नहीं था कि हम लोग ये लीगल तरीके से कर रहे हैं कि इलीगल तरीके से कर रहे हैं। और इसके अलावा जो एक्सचेंज भी रन कर रहे थे India में, चाहे वो इंडियन एक्सचेंज हो और चाहे जो भी इंटरनेशनल एक्सचेंज हो, वो उनका भी क्लियर नहीं था कि वो लीगल तरीके से रन कर रहे हैं कि इलीगल तरीके से रन कर रहा है। और किसी भी तरीके की कोई प्रॉब्लम आती थी वो सीधे सीधे जो यूजर्स है उसके ऊपर बात आती थी। अब गवर्नमेंट की तरफ से ये जो क्रिप्टो इनकम पे टैक्स लगाया गया और इसके अलावा उन्हीं क्रिप्टो एक्सचेंजों को इजाज़त दी गई कि आप लीगल तरीके से इसके ऊपर यूजर्स ट्रेड कर सकते हैं जो कि एफ I you registered हो। तो बहुत सारे एक्सचेंजों ने इस रूल को फॉलो करना स्टार्ट किया। इसमें से मैक्सिमम आप सभी को इंडियन एक्सचेंज देखने को मिलेंगे और इसके अलावा कुछ ऐसे इंटरनेशनल एक्सचेंज जैसे कि कुकॉइन आप देख सकते हैं, कुकॉइन भी एफ I you registered हो चुका है और इस जल्दी हम लोग को Binance एक्सचेंज से रिलेटेड बड़ी न्यूज़ सुनने को मिल सकती है। तो ये देखा जाए तो 2021 के बाद से ये जो रूल्स आए हैं, कम से कम ये तो कंफर्मेशन हो गया है कि गवर्नमेंट की नज़र में ही हम लोग ट्रेड कर रहे हैं, मतलब हम लोग लीगल तरीके से ही ट्रेड कर पा रहे हैं। और रही बात वन परसेंट टी डी एस और थर्टी परसेंट टैक्स की, तो सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम हम लोग को जितने भी क्रिप्टो ट्रेडर हैं India में उन लोग को इसी चीज़ से है। तो इसके ऊपर हम लोग को आवाज़ उठानी पड़ेगी। आप देखते होंगे पिछले कुछ सालों में गवर्नमेंट की तरफ से कुछ ऐसे ऐसे लॉ लेके आ गए हैं, कुछ ऐसे ऐसे रूल्स लेके आए गए हैं जिसके खिलाफ लोगों ने आवाज़ उठाई तो उसको गवर्नमेंट ने वापस भी लिया है। अब अपनी क्रिप्टो कम्युनिटी की देखा है तो यही एक गलत बात है कि अगर Twitter अकाउंट पे कोई हैशटैग रन करना होता तो लोग उस पर रिप्लाई भी नहीं करते हैं। अगर हम लोग की बात गवर्नमेंट के पास जाएगी नहीं तो उनको पता कैसे चलेगा कि हम लोग चाहते क्या हैं या सही रूल क्या हो सकता है। अगर India में जितने भी क्रिप्टो इन्फ्लुएंसर हैं उनकी बात करें, जो सबसे बड़े इन्फ्लुएंसर हैं उनके सब्सक्राइबर्स चार लाख पाँच लाख के आसपास के होंगे। तो इसका मतलब ये नहीं है कि केवल केवल इतने लोग ही India में क्रिप्टो में ट्रेडिंग कर रहे हैं। बहुत ही बड़े लेवल पे लोग India में Crypto trading कर रहे हैं और यही वजह है कि जो बड़े बड़े एक्सचेंज है, जो इंटरनेशनल एक्सचेंज है, वो India से जाने के लिए तैयार हैं, क्योंकि यहाँ पे एक बड़े लेवल पे वॉल्यूम जनरेट हो रहा है। और गवर्नमेंट भी इसी वजह से पीछे पड़ी हुई है कि लोग अगर अर्निंग हो रही है तो उसके ऊपर टैक्स पे करें। तो ये बोलने का मकसद बस इतना है कि अगर हम लोग की आवाज़ उठती है तो गवर्नमेंट के पास जाएगी और इसके ऊपर वो विचार जरूर करेंगे। आपको याद होगा अगर आप लोग एक डेढ़ साल से हमारे फैमिली मेंबर हैं तो Ritesh Pandey जी जो कि पार्लियामेंट मेंबर हैं, उनके द्वारा एक स्पीच दिया गया था। वन परसेंट टी डी एस के ऊपर भी उन्होंने बातचीत किया था कि किस प्रकार से बहुत ही हार्ड डिसीजन है और क्रिप्टो इंडस्ट्री को ये ले डूबेगा। आप इस वीडियो को जाके जो देख लीजिएगा, आपको कम से कम देख के खुशी तो जरूर मिलेगी। और उस समय ये थे बहुजन समाज पार्टी के, लेकिन प्रेजेंट टाइम में ये अभी Bjp पार्टी से हैं। तो अगर इनका विचार जो पहले था एक डेढ़ साल दो साल पहले, अगर वही विचार ये अभी भी है तो उस समय दूसरी गवर्नमेंट थी तो शायद इनकी बात नहीं सुना गया। हो सकता है कि अब ये मुद्दा उठाएं तो ये बात सुनी जा सके। अब नेक्स्ट हम लोग बात कर लें कि चार जून से पहले कौन से क्रिप्टो कॉइन्स को हम लोग को बाई कर लेना चाहिए, उससे जो भी Result आएगा तो उन कॉइन्स पे एक बड़ा इंपैक्ट पड़ सकता है। देखा जाए तो डायरेक्टली कोई भी सपोर्ट नहीं है। हाँ, Bjp गवर्नमेंट के द्वारा कुछ ब्लॉकचेन है जैसे कि डॉट हो गया, नियर हो गया, इसको यूज किया जाता है फॉर डॉक्यूमेंटेशन वर्क के लिए, बट उससे भी कोई डायरेक्ट इंपैक्ट पड़ने वाला नहीं है। अब ये सारी बातें तो हो गई दोस्तों मेरी तरफ से। आपका क्या विचार है आप कमेंट करके जरूर बताइएगा। इसके अलावा आप क्या चाहते हैं, कौन सी गवर्नमेंट बननी चाहिए, और जो अभी गवर्नमेंट रही है जैसे Bjp गवर्नमेंट, इनके द्वारा जो भी रूल्स लाए गए हैं वन परसेंट टी और थर्टी परसेंट टैक्स, इसके अलावा जो एफ I U के थ्रू रजिस्टर्ड किया जा रहा है एक्सचेंजों को और लीगल तरीके से आप ट्रेडिंग कर सकते हैं। बहुत सारे एक्सचेंजों से आप डायरेक्ट बैंक से विड्रॉ डिपॉजिट भी कर सकते हैं। तो इनमें किन किन चीज़ों से आप खुश हैं, किन किन चीज़ों से खुश नहीं है, ये भी आप कमेंट करिएगा। बाकी अगर आप लोग एलिजिबल है वोट देने के लिए तो आप लोग वोट जाके जरूर दीजिएगा। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, सपोर्ट करिए और इसका जो लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए चैनल को सब्सक्राइब करिए, क्योंकि जल्दी हम लोग एक बड़े लेवल पर प्रॉफिट बनाने वाले हैं अपने क्रिप्टो मार्केट में, क्योंकि जल्द आने वाला है एक बुल रन अगर हम लोग पास्ट की हिस्ट्री के हिसाब से देखें तो। बाकी इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद।